नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम आए हैं शिवनगर के पास गोखनिया गांव। दोस्तों काफ़ी पुराना डेयरी फार्म है, काफ़ी ज़्यादा मिल्क का प्रोडक्शन भी होता है और सभी प्रकार की नस्लें यहाँ पर काऊ और बफेलो की हैं। दोस्तों जानते हैं काफ़ी पुराना डेयरी फार्म है, क्या क्या फीडिंग में देते हैं। काफ़ी सफल डेयरी फार्म है और काफ़ी ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन करने वाले बफेलो और काऊ यहाँ पर रखी गई है। दोस्तों यहाँ पर सभी मेंबर हैं वो घर के हैं, लेबर के भरोसे बिल्कुल भी काम नहीं चलता है। सभी मेंबर घर के हैं, दूध निकालना, खली देना, पशुओं को नहलाना, साफ़ सफाई का मेंटेन करना, सभी प्रकार से यहाँ पर घर की गृहिणी और यहाँ के मेंबर काम करते हैं। आइए जानते हैं कि कितना प्रोडक्शन होता है और कितनी बफेलो यहाँ पर रखी गई है। नमस्कार सर, क्या नाम है अपना?
नरसिंह गोयल।
नरसिंह जी गोयल। आ, सर कितना पुराना डेयरी फार्म है ये?
ये तो जैसे बाप दादा का हाथ का चल रहा है जैसा अभी दो चार पाँच साल से बहुत तेज कर लिया काम।
तेज कर लिया।
हाँ।
शुरुआत में कितने पशु थे आपके पास यहाँ पर जब आपने डेयरी फार्म स्टार्ट किया था?
चार पाँच डेयरी फार्म चार पांच जानवर थे दो चार गाय थी चार पांच भैंसें थी
चार चार पांच भैंसें थी और दो चार गाय थी।
हाँ।
और अभी फिलहाल में सभी छोटे बड़े मिलाकर कितने पशु हैं आपके पास?
सत्तर पिचहत्तर के करीब हुए।
सत्तर पिचहत्तर।
हाँ।
कितनी गाय और कितनी भैंसें हैं?
बीस गाय है और सब भैंसे हैं।
बीस गाय और सब भैंसें हैं। अभी लगभग जैसे हम देख पा रहे हैं वीडियो में कि काफ़ी मिल्क का प्रोडक्शन है, तो कितनी गाय भैंस दूध अभी जैसे सत्तर पिचहत्तर आपके पास सारे एनिमल है, तो दूध में कितने हैं अभी?
चालीस ढोर है, उसमें आधे ताने आधे बाखड़िया है मतलब।
अच्छा, चालीस में कुछ प्रेग्नेंट भी है और कु, कुछ ताने भी हैं।
हाँ, हाँ, दस पंद्रह।
अच्छा, जो ताजे भी आए हुए हैं। हाँ। अच्छा, ये बताएं कि अभी टोटल दूध एक दिन का कितना हो रहा है?
पाँच सौ बीस लीटर।
पाँच सौ बीस लीटर के समथिंग हो रहा है।
हाँ।
तो अभी पाँच सौ बीस लीटर जैसे आपने दूध बताया कि एक दिन का होता है, तो क्या रेट में जाता है ये?
ये पचपन रुपये लीटर।
पचपन रुपये लीटर में। कहाँ पर देते हैं आप?
Indore.
Indore देते हैं। तो ये बताएं कि जैसे Indore आप पचपन रुपये लीटर में दूध देते हैं, ढाई सौ पाँच सौ बीस लीटर के समथिंग हो जाता है, तो एवरेज कितने का बिल हो जाता है पचपन रुपये के रेट के हिसाब से? पूरा महीने का साढ़े आठ लाख रुपए का हो जाता है।
साढ़े आठ लाख रुपये।
इसमें से जैसे आपका सूखा चारा, हरा चारा, लेब, लेबर की कॉस्ट और खलियों का खर्चा, पशुओं का खर्चा, फार्म का मेंटेनेंस, दवाइयाँ, मेडिसिन, इनका खर्च लगभग आठ साढ़े आठ लाख में से कितना प्रॉफिट हो जाता है आपको?
ये ढाई बचते हैं।
ढाई लाख बचते हैं।
हाँ।
मतलब टोटल खर्चा आपका छः लाख हो जाता है।
हाँ।
और
सब साल के पशु बच जाते हैं पचास एक लाख का।
पचास एक लाख का।
हाँ।
और आप अभी जैसे आपने बताया कि ढाई लाख बच जाते हैं और छः लाख खर्चे में चले जाते हैं, तो अभी आप खलियों में क्या दे रहे हैं?
खली देते हैं, चना चूरी देते हैं, कपासिया है, गुड़ है, तेल है, सभी देते हैं।
अच्छा, कितने प्रकार के आइटम देते हैं?
चार।
चार प्रकार के। क्या क्या?
पांच प्रकार, चूरी भी है और खली है, चना चूरी और पशुआर है, तीन हो गए और एक कपासिया उबाल के देते चार और एक गुड़ का पानी तेल छः तरह का आइटम हाँ।
जी। चूरी किसकी देते हैं आप? चना चूरी और पशु आ रहे हो। तीन। कपास उबाल के देते हैं। चार। छह तरह का। तो गुड़ को कैसे देते हैं आप?
गला को देते सर हाँ शरबत बना के।
ठंडे पानी में शरबत बना के देते हैं।
हाँ।
तो गुड़ आप कितने समय तक देते हैं पशुओं को?
जब से भैंस आई तो वो कूदेगी जब तक देते उसको।
मतलब बारह ही महीना देते हैं सब पशुओं को?
हाँ बारह सब पशु उनको बंद कर देते हैं।
जैसे ज्ञापन पशुओं को कोई प्र... उनको बंद कर देते हैं।
हाँ।
तो अभी आपके पास जैसे भैंसे जाफराबादी भी हम देख रहे हैं, मुर्रा भी देख रहे हैं, तो लगभग सभी पशुओं का अभी रिकॉर्ड आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा रिकॉर्ड कितना है कि भाई इस, इस पशु ने इतना तक हमारे यहाँ दिया है?
अपने आप मतलब बीस लीटर तक भी दिया गाय भैंस ने, गाय ने भी पंद्रह पंद्रह लीटर भैंस ने भी दिया।
अच्छा, पंद्रह लीटर भी दिया है।
हाँ। हाँ।
सर ये बताएं कि हाँ हाँ अभी अभी दोस्तों अभी आप देख पर देख पा रहे हैं, अभी live milking हमने देखी है।
अभी तुम्हारे सामने ही काटा ना, अभी बिहार बिहार ले।
काफ़ी डेयरी फार्म के क्षेत्र में मैंने देखा है कि लोग लोगों को भ्रांतियाँ हैं और बोलते हैं कि इतना दूध नहीं देती है, लोग झूठ बोलते हैं, लेकिन मैंने यहाँ अभी लाइव कवर किया है और पिछली बार भी मैंने किया है। दोस्तों यहाँ का जो डाइट प्लान है वो बहुत तगड़ा है। यहाँ पर जो खिलाने के मामले में सभी जी नाइन एक नंबर चीज़ें दी जाती है, किसी प्रकार का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाता है। टाइम टू टाइम घर के लोग यहाँ पर काम करते हैं। यहाँ पर लगभग दूध निकालने में कितना समय लग जाता है आप लोगों को?
ढाई घंटा।
ढाई घंटे। कितनी बजे निकालते हैं सुबह आप?
सुबह दो बजे से लगते हैं, चार साढ़े चार बजे केन चढ़ा, अभी तुम्हारे सामने चढ़ा ऐसे सुबह चढ़ जाते।
अच्छा, सुबह भी ऐसा ही होता है।
हाँ।
लगभग दोस्तों यहाँ पर 500 साढ़े पाँच सौ लीटर पर डे का प्रोडक्शन है और 40 एनिमल दूध में है अभी यहाँ पर, और बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन होता है। सर ये बताएं कि लोग बोलते हैं जैसे इतना नहीं बचता है, लोग झूठ बोलते हैं, उनकी भैंसें इतना दूध नहीं देती है, जैसे 10-10 भैंसों से वो 30-30 40-40 लीटर दूध लेते हैं, तो क्या कारण होते हैं कि इनके यहाँ दूध नहीं देती है?
सही बात है वो।
वो कारण क्या होते हैं जिनसे?
वो खिला ही नहीं है तो दूध कहाँ से देगी वो?
अच्छा।
पेट भरे अगर जानवर की होगी तो खूब दूध देगी भैंस गाय कोई भी।
अच्छा,
अब तुम्हारे सामने भी हमने बाखड़ी से बाखड़ी ढोर को बताया, चार चार साल हो गए दूध देते थे, तो आज वो उसने भी अभी छः लीटर दूध दी, गाय ने दिया ना तुम्हारे सामने, पाँच साल से ऊपर हो गए इसको।
हाँ हो गए हो गए। छः लीटर दूध दिया है उसने, दिया दिया। अच्छा, आप कहाँ से पशु खरीदते हैं ये?
ये हम देपालपुर से भी लाते हैं, बाहर से भी मंगवा लेते हैं, राजस्थान से भी, हाँ गुजरात से भी जाफरी मंगवा लेते हैं।
राजस्थान से भी मंगवा लेते हैं। अच्छा अच्छा, अभी जैसे आपके पास सत्तर पिचहत्तर एनिमल हैं, तो आगे इस फार्म को और बढ़ाना चाहेंगे, इतना ही रखना चाहेंगे?
बड़ा बढ़ता जा रही है ना साल का।
बढ़ता जा रहा है।
<laughs> और क्या, अभी अभी इधर एक उठान बनानी है, अभी बाहर भैंस बंदी उधर बंदी इधर बंदी है, तो और बढ़ा लेंगे थोड़ा।
अच्छा, साल में वैक्सीनेशन कराते हैं आप?
हाँ अभी आठ लाख रुपए लगाया ना आपके साथ।
अच्छा, पशुओं का वैक्सीनेशन, इनको जैसे बीमारी आती है तो वैक्सीन करवाते हैं आप?
हाँ करवाते ना, हाँ डॉक्टर से।
डॉक्टर से करवाते हैं? अच्छा, ये बता,
पर हमारे जानवर बीमारी बहुत कम होते हैं, क्योंकि हमारे खिले ही सब ओरिजिनल है।
अच्छा ऐसा क्यों? सब बिल्कुल एनर्जी वाली खिलाई है,
हाँ अब ये गुड़ का पानी जो लोग खिलाते कैंसर बढ़ाने की, वो दूध बढ़ाने का जो, हाँ वो नहीं, ये वही है।
कैल्शियम देते हैं। हाँ ये वही है।
हाँ ये उससे उससे भारी काम करता है ना ये।
अच्छा अच्छा, इसीलिए प्रोडक्शन ज़्यादा होता है।
हाँ उससे ज़्यादा होता है।
लगभग महीने भर का गुड़ कितना लग जाता है आपको?
अपन को लगता है चार कुंटल गुड़।
चार कुंटल गुड़ लग जाता है।
हाँ
अच्छा, जैसे आप घर के कितने लोग काम करते हैं इस फार्म को चलाने में?
तीन।
लोग काम करते हैं, मिल्किंग हाथों से ही करते हैं।
हम्म।
आप मशीन के बारे में क्यों नहीं सोचा आपने?
सब हाथ से। नहीं मशीन लाते नहीं हम मशीन से ज़्यादा तेज़ तो हमारे हाथ चलते।
हाथ चलते हैं इसीलिए।
हाँ।
अच्छा, लोग बोलते हैं कि इस धंधे में कुछ भी नहीं है, लोग बर्बाद हो जाते हैं, तो ये ऐसा क्यों बोलते हैं?
अरे देखो सब देखो सब चूतिया बनाने का काम है हर आदमी का। अब ये तगारी में तो जान नहीं है।
अच्छा, ये बता। हाँ हाँ हाँ,
ए? ना तुम ढूंढो दूध।
तो कहाँ से आएगा?
अभी हमारी भैंसों के आगे से हमने खली उठाई उनके दूध काटने के बाद भी उठाई।
हाँ हाँ, दूध काटने के बाद भी इतना बचा देती है, मतलब डाइट डाइट फूल देते हैं, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता।
बचा के खली उठाते। अरे सात किलो बाटा रखते एक भैंस को क्यों नहीं दूध देगी?
अच्छा, जैसे हमने अभी आपके पास जाफराबादी एक बच्चिया देखी, कितनी उम्र है उसकी वो?
वो आठ दस महीने की हो।
अच्छा, आठ दस महीने की है।
हम्म।
क्या कितने महीने तक दूध पिलाते हैं उसको?
उसको हमने तो दूध जब तक उसकी माँ ने दिया जब तक पिलाया उसको।
उसके बाद अभी खली दाने सब दे रहे हैं।
उसके हाँ सब देर उसकी माँ वो पेटेंट है वो जनने वाली महीने पंद्रह दिन में तो छोड़ दी उसको फिर।
अच्छा अच्छा, दूध छोड़ दिया। जाफराबादी कितनी है आपके पास?
दस भैंस जाफर हम्म।
दस भैंसे हैं।
और दस ही अगर तानी हो ना मेरे पास तो ये समझ लो कि अस्सी लीटर दूध है उनका।
और आई देख जो दस भैंसों से।
हाँ दस भैंस को अस्सी लीटर।
दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्शन है यहाँ पर, और सबसे बड़ी बात है कि डाइट और टाइमिंग का बिल्कुल ध्यान दिया जाता है। साफ़ सफाई की सबसे बड़ी ध्यान यहाँ पर परवरिश की जाती है। दोस्तों, डेयरी फार्म करने से पहले हमें सभी बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे ब्रीड का चयन, अच्छा दाना खिलाएं, अच्छी खली खिलाएं।
अच्छे ढोर बैल खरीदो।
अच्छा,
हाँ भाई हम क्या है कि दो एक दो हज़ार रुपये भैंस महँगी लाते हैं।
हाँ हाँ,
पाँच हज़ार ही महँगी ले आते हैं।
ऐसा क्यों?
वो चीज़ अच्छी लाते हैं ना सुपर।
अच्छा, पैसे में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं आप।
कहीं भी नहीं।
अच्छा अच्छा, ये बताएं सर कि अगर हमारे भारत के या Indore jile के कोई भी नए युवा डेयरी फार्मिंग करना चाहते हैं तो सबसे पहले कितने पशु लाएं और किन किन बातों का ध्यान रखें? कितने कितने पशु से?
देखो सबसे पहले सबसे पहले तो चार पांच भैंसें लाओ आप।
हाँ, अच्छा,
पांच भैंस लाओ पांच गाय लाओ दस जानवर लाए अपन को।
हाँ हाँ, दस,
तो दस जानवर में अपन को ये कम से कम पिचहत्तर लीटर दूध चाहिए।
अच्छा, दस जानवर से
हाँ हाँ। तो अपनी पेट भराई होएगी और अपने घर खर्चा घर खर्चा चलेगा।
बचत होगी। अच्छा अच्छा,
न जब पचासी लीटर दूध दिया उसने तो फिर कुछ भी नहीं बचना।
हाँ हाँ, कुछ भी नहीं बचेगा।
हाँ।
मतलब कुल मिला के अच्छा प्रोडक्शन ज़्यादा होना चाहिए दूध।
दस लीटर दूध पचास पाँच गाय का पचास लीटर दूध तो होना चाहिए।
अच्छा, दस लीटर के हिसाब से।
दस और पाँच पाँच के हिसाब से पाँच लीटर पच्चीस लीटर भैंस का होना।
आपको कितना समय हो गया इस धंधे में?
मेरे को तो जब से होशियार हुआ जब से ही मैं तो इसमें ही हूँ। मतलब चालीस पैंतालीस साल तो मेरे को निजी हो गए।
अच्छा, आपने जैसे बताया था अभी एक मेरे को किस्सा कि भाई हमारे पास चार भैंसों से वो कितना दूध देती थी चार भैंसें आपके पास?
बाप दादा के मरिया हो के बत्तीस लीटर दूध देती।
बत्तीस लीटर दूध।
हम्म।
तो दूध वाला क्या समझता था?
<laughs> पागल समझता है कि दूध ही नहीं देता ढोर।
अच्छा,
फिर उसको बताया कम से कम पचास आदमी को बताया जब
वो कित और उसने मावा किया तो कितना बैठा?
पूरा तीस तोला तक बिठा दिया हमने। हम्म।
अच्छा, फिर कितने दिन मावा किया आपका?
फिर नहीं किया साल दो साल जब तक दूध दिया आठ साल दूध दिया फिर नहीं घोटा उसने माँ। हम्म।
अच्छा, फिर घर आके देखा उसने?
हाँ देखा ना खूब घर आया ना मतलब बहुत इज्जत से रिया देखा भी सही और बहुत तारीफ भी बहुत करी उसने फिर।
अच्छा, फिर उसको दिखाया क्या क्या खिलाते हैं आप?
हाँ देखा बताया ना जब तो जा घी खिलाते थे हम।
अच्छा,
हाँ।
और अभी भी हम तो गाय को उनको डालडा घी चालू कर देंगे अभी जब अच्छी गर्मी पड़ेगी।
उस समय कौन सा घी खिलाते थे आप?
वो तो ओरिजिनल घर का ही था पहले खे जैसे घी भी अच्छा मिलता था डेयरी का।
अच्छा, एक भैंस कितना देती थी उस समय?
वो हमारी भेज देती थी आठ नौ लीटर आठ नौ लीटर।
आठ नौ लीटर दूध देती थी।
हम्म।
तो देखा दोस्तों, काफ़ी पुराना बिजनेस है इनका और बहुत ही नॉलेज है। खिलाने के प्रक... आप वीडियो में देख रहे हैं, खिलाने में किसी प्रकार का कोई कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ नहीं किया जाता है। इनका मानना है कि अच्छी डाइट और अच्छा खिलाएंगे, पेट भर के खिलाएंगे तो दूध का प्रोडक्शन ऑटोमेटिक एनिमल देगा आपको। अगर आप खिलाते नहीं हैं तो वो दूध भी नहीं बढ़ाएगा और ना ही आपका बिजनेस प्रॉफिट में जाएगा। आ, अभी आपके पास आपकी खुद की पाली हुई कितनी बच्चियां हैं? एक दो तीन कितनी हैं अभी?
ये ना पाँच चार ढोर है हमारे पास।
पाँच सात ढोर हैं। कितने दिन में आपके पास दूध में आ जाते हैं वो?
वो हम पच्चीस दे पच्चीस महीने में जना लेते भैंस को तो।
पच्चीस महीने में जना लेते हैं।
हम्म।
तो दोस्तों देखा आपने, आ, बहुत ही अच्छा डेयरी फार्म यहाँ पर चलाया जा रहा है।
अरे दो दांत बछड़ी है अभी ये।
अच्छा, हाँ हाँ,
पिलाते केड़ी है। ये अभी पैंसठ हज़ार में लाया था हम इसको कम से कम चार महीने हो गए।
कितना दूध दे रही है?
अभी तुम्हारे सामने काढ़ा ना दस लीटर की बाल्टी फिर दस से ऊपर उबरा दिया उसने बाल्टी।
हाँ, दस लीटर से ऊपर दूध दिया है अभी उसने। हाँ हाँ बराबर, दस लीटर अभी।
भाई हम तो कोई झूठ बोल नहीं रहे तुम एक हमने तो शुरुआत हुए थे तुम आ गए थे।
हाँ, शुरुआत से ही देखा है दोस्तों, अभी दूध के टाइम पे मैं पहुंच चुका था और सभी जानवरों का देखा मैंने, दस बारह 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 तेरह तेरह तक भी यहाँ पर दूध का प्रोडक्शन एक टाइम का कर रही है और खिलाने में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। अगर आपको डेयरी फार्मिंग करना है तो सबसे पहले अच्छा खाना चयन करना पड़ेगा। सभी प्रकार का खाना देते हैं ये, चार से पाँच प्रकार के आइटम मिक्स करते हैं। तेल हुआ, गुड़ हुआ, गुड़ का क्या बोलते हैं उसको, शरबत देते हैं।
शरबत।
तो दोस्तों देखा आपने कि किस प्रकार से डेयरी फार्मिंग की जा रही है। आ, सर आप हमारे चैनल पर आए और समय निकाला, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you sir.